Hello guys, welcome back to my channel. तो आज मैं बनाने वाली हूँ tuhar dal ki dhokli. तो चलो बिना टाइम वेस्ट के रेसिपी स्टार्ट कर लेते हैं। तो सबसे पहले कुकर ले लेना है, उसके बाद इसके अंदर डाल देंगे पानी, ठीक है। फिर इसके अंदर डाल देनी है tuhar dal. Tuhar dal को साफ पानी से धो लेना है। इसके बाद इसमें अंदर डाल देंगे। फिर इसमें एक एक करके सारे मसाले डालेंगे। तो यहाँ पर मैं सबसे पहले इसके अंदर डाल रही हूँ नमक स्वाद अनुसार। फिर इसके अंदर अंदर डाल देंगे dhaniya powder, साथ में इसके अंदर डाल देंगे haldi powder और फिर इसके अंदर डाल देंगे red chilli powder, ठीक है। तो इसी तरह आपको भी एक एक करके सारे मसाले डाल देने हैं। इसके बाद यहाँ पर डाल देना है oil. Oil कंपलसरी डालना, oil डालना मत भूलना है। इससे जो आपकी dhokli है ना एकदम खिली खिली बनेगी, ठीक है। ढक्कन लगाकर चार सीटी आने तक एकदम अच्छे से पका लेंगे। तो यहाँ पे dhokli का आटा गूंद लेते हैं। तो सबसे पहले गेहूँ का आटा ले लेना है। इसके बाद यहाँ पर डाल देंगे haldi powder, फिर इसमें डाल देंगे नमक स्वाद अनुसार, साथ में इसमें डाल देंगे dhaniya powder और फिर इसमें अंदर डाल देंगे red chilli powder. तो इसी तरह आपको भी एक एक करके सारे मसाले वापस से इसके अंदर डाल देने हैं, ठीक है। यहाँ पर फिर oil डालना, oil कंपलसरी डालना, oil डालना मत भूलना, ठीक है। अच्छे से इसको मिक्स कर लेना है और फिर यहाँ पे पानी डाल देंगे। स्टार्टिंग में पानी थोड़ा ही ऐड करना, फिर जितनी रिक्वायरमेंट होगी उस हिसाब से ऐड करते जाएंगे, ठीक है। इसका एकदम सख्त डो गूंद लेना है, सॉफ्ट नहीं होना चाहिए, ठीक है। Dhokli का आटा सख्त होना चाहिए। तो यहाँ पर चार सीटी हो गई है। तो एक बार मैं tuhar dal को देख लेती हूँ। तो tuhar dal देख सकते हो गाइस एकदम अच्छे से पक गई है। तो इसके बाद यहाँ पर डाल देना है डेढ़ गिलास जितना पानी और गैस को कर लेना है मीडियम फ्लेम पे चालू, ठीक है। तो अभी इसमें पानी में एकदम अच्छे से बॉईल आने देंगे, ठीक है। तो यहाँ पर जो dhokli का आटा गूंदा था ना, उसका इस तरह से पेड़ा बना लेना है। जैसे हम नॉर्मली रोटी का कैसा पेड़ा बनाते हैं वैसे ही dhokli का पेड़ा अपने को अभी बना लेना है, ठीक है। इसके बाद यहाँ है ना गेहूँ, जो आटा है ना गेहूँ का, उसमें इसे एकदम अच्छे से कोट कर लेना है पेड़े को और फिर इसको है ना बेल लेंगे। जैसे नॉर्मली हम रोटी कैसे बेलते हैं वैसे ही इसको भी बेल लेना है। तो इस तरह से इसको गोल शेप में बेल लेना है। तो देख सकते हैं गाइस जिस तरह से मैं कर रही हूँ ना उसी तरह आपको भी कर लेना है, ठीक है। तो इसको मैंने गोल शेप में बेल लिया है। इसके बाद यहाँ पर ले लेंगे चाकू और चाकू से इसको इस तरह से पीसेस में कट कर लेना है। इसको मैं है ना स्क्वायर पीसेस में कट कर रही हूँ। तो देखो इसी तरह आपको भी कर लेना है, ठीक है। और ये जो है ना ज़्यादा मोटा भी नहीं होना चाहिए और ज़्यादा पतला भी नहीं, मीडियम साइज होने चाहिए। मैं आपको लास्ट में दिखाती हूँ। तो इसके बाद इसको इस तरह से स्क्वायर शेप में, शेप में कट कर लेना है। तो देखो इस तरह से जिस तरह से मैं कर रही हूँ ना गाइस उसी तरह से आपको भी कर लेना है। इस तरह की dhokli है ना खाने में बहुत ही टेस्टी लगती है और बहुत ही जल्दी से भी बनती है। तो एक बार आप भी ज़रूर ट्राई करना ये वाली रेसिपी। तो देखो इसको है ना मैंने स्क्वायर शेप में कट कर लिया है और मैं आपको दिखाती हूँ। तो इस तरह से ज़्यादा पतली नहीं और ज़्यादा मोटी भी नहीं, इस तरह से मीडियम साइज़ में अपने को इसकी dhokli बना लेनी है, ठीक है। तो देख सकते हो इसमें भी एकदम अच्छे से उबाल आ गई है। तो इसके बाद जो अभी हम लोग ने dhokli को कट किया था ना, तो वो सारी dhokli कट की हुई इसके अंदर डाल देनी है इस तरह से। गैस की फ्लेम को लो रखना अभी, ठीक है। और इसमें सारे डाल दो और फिर गैस की मीडियम फ्लेम कर देना, ठीक है। तो इसी तरह आपको भी कर लेना है।
तो ये सारे dhokli मैंने इसके अंदर डाल देनी, डाल दी है गाइस। इसके बाद इसको एकदम अच्छे से मिक्स कर लेना है इस तरह से। तो मैंने इसको है ना बेलन की हेल्प से अच्छे से मिक्स कर लिया है, ठीक है। तो इसी तरह आपको भी कर लेना है। इस तरह की dhokli है ना बहुत ही जल्दी से भी बनती है और बहुत ही मस्त बनती है। इसके बाद इसको है ना कुकर को लगा देना है ढक्कन। पहले अच्छे से मिक्स कर लो वापस से, और इसके बाद यहाँ पर कुकर को ढक्कन लगा लेंगे और तीन सीटी आने तक एकदम अच्छे से पका लेंगे, ठीक है। तो तीन सीटी हो गई है, तो देख सकते हो गैस आ, मतलब कुकर भी एकदम अच्छे से ठंडा हो गया है। तो अभी मैं इसको ओपन कर लेती हूँ। तो देख सकते हो गाइस कितनी झटपट और कितनी इंस्टेंट ये हमारी tuhar dal वाली dhokli बनकर रेडी भी हो गई है। पहले एकदम अच्छे से इसको मिक्स कर लो और फिर इसको गर्मा गर्म सर्व करेंगे। तो सर्व करने के पहले इसके ऊपर अपन लगाएंगे तड़का, ठीक है। तो चलो अभी हम तड़के की तैयारी कर लेते हैं। तो सबसे पहले इस तरह से आपके पास जो भी बर्तन रहेगा वो ले लेना और फिर उसमें डाल देना है oil, और oil को एकदम अच्छे से गर्म होने देंगे, ठीक है। तो oil डाल दिया मैंने इसके अंदर और फिर oil को एकदम अच्छे से गर्म होने दूंगी। तो oil गर्म भी हो गया है, तो इसके बाद यहाँ पर डाल देंगे rai, ठीक है। और गैस को कर लेना है बंद और फिर साथ में डाल देंगे इसके अंदर थोड़े से kadi patta, ठीक है। इसी तरह आपको भी एक एक करके सारी चीज़ें डाल देनी है। फिर इसमें डाल देंगे थोड़ी सी hing और फिर इसके अंदर डाल देंगे red chilli powder. तो गैस को बंद कर लेना और फिर इसमें ये सब चीज़ें डालना, ठीक है। red chilli powder डाल दिया, फिर अच्छे से इसको इस तरह से एक बार चला लेना है और फिर dhokli के अंदर डाल देंगे ये गर्मा गर्म तड़का और फिर ढक्कन लगाकर इसको दो मिनट के लिए रेस्ट दे देंगे। दो मिनट हो गई है, इसके बाद इसको एकदम अच्छे से कर लेना है मिक्स। तो देख सकते हो गाइस ये हमारी tuhar dal वाली dhokli बनकर रेडी भी हो गई है। बहुत ही सिंपल तरीके से बनती है और बहुत ही जल्दी से भी बनती है। तो मेरे कहने पे एक बार आप भी ज़रूर ट्राई करना ये वाली रेसिपी, आपको बहुत ही पसंद आएगी। और रेसिपी कैसी लगी मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना, ठीक है गाइस। तो ये वाली जो dhokli है ना Gujrati famous dhokli है, तो आप भी एक बार बनाकर देखना और फिर मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना कि आपको ये रेसिपी कैसी लगी, ठीक है गाइस। Thank you.